Hello Everyone, कैसे हो आप सभी लोग। आप सभी का बहुत बहुत welcome है मेरे चैनल gardening with Akash पे। तो फ्रेंड्स, काफ़ी लंबा समय हो गया मैंने आप लोग के साथ कोई वीडियो बना के शेयर नहीं किया, अपने garden का कोई भी अपडेट आप लोगों को नहीं शेयर किया। तो फ्रेंड्स, थोड़ा सा मैं काम में बिजी था, इस वजह से मैं रेगुलर वीडियोस वगैरह अपलोड नहीं कर पा रहा था। लेकिन अब मैं पूरी तरीके से फ्री हूँ और अब मैं आप लोग के साथ रेगुलर वीडियोज़ वगैरह बना के शेयर करता रहूँगा। इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक पेज हो गया, अपना यूट्यूब चैनल हो गया, हर जगह आप लोगों को रेगुलर अपडेटेड वीडियोज़ मिलते रहेंगे। तो इसी में आज मैं आप लोगों से एक बहुत ही बेहतरीन फ्रूटिंग प्लांट के बारे में बात करने वाला हूँ। बहुत ही ईजिली terrace पे ग्रो हो जाता है। पहले मैंने लगभग छोटा सा पौधा लगाया था, अब आप लोग देखेंगे काफ़ी बड़ा हम लोगों का पौधा हो गया, मतलब बहुत बड़ा, सबसे बड़ा पौधा मैं कहूँगा मेरे garden का यही है। यह है हम लोगों का चीकू का पौधा और इसमें फ्रूटिंग भी बहुत अच्छी हो रही है। मैंने किया क्या, पहले ही हम लोगों का लगभग सोलह इंच के या चौदह इंच के सीमेंट के पॉट में लगा होता है, लेकिन बाद में मैंने इसको शिफ्ट करके अट्ठारह इंच के पॉट में ग्रो बैग में शिफ्ट कर दिया। उसके बाद इसमें बहुत अच्छी फ्रूटिंग होने लग गई और काफ़ी सारे इसमें चीकू लगे भी हुए हैं। यहाँ पर आप लोग देख रहे होगे, देखिए साइड में मैंने यहाँ पर लगा दिया, आप लोग देखिए काफ़ी सारे इसमें चीकू वगैरह लग रहे हैं और बहुत अच्छी इसमें फ्लावरिंग हो रही है। पहले भी कुछ छोटे छोटे से चीकू वगैरह लगते थे, लेकिन वो उतने बड़े नहीं हो पाते थे। लेकिन अब बार इस बार जो चीकू लगे हुए हैं वो काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो भी कर रहे हैं और काफ़ी सारे इसमें चीकू लगे हुए हैं और इसमें जो फ्लावरिंग वगैरह भी है वो भी काफ़ी अच्छी हो रही है। तो आज मैं आप लोगों के साथ इस प्लांट की थोड़ी सी केयर, आप लोगों के केयर एंड टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। थोड़े से मैं कौन कौन से फर्टिलाइजर इस्तेमाल करता हूं अपने पौधे के ऊपर, डिटेल में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे कैसे हम लोगों को कौन से फर्टिलाइज़र देना है। पूरी तरीके से ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र बताऊंगा। आप लोगों को पता है मैं केमिकल फर्टिलाइज़र को सपोर्ट नहीं करता हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को चीकू के पौधे को परचेज़ करते समय क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है, पौधा हम लोग को कैसे परचेज़ करना है, किस तरीके से लगाना है, इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, जब भी आप चीकू के पौधे को नर्सरी पे परचेज़ करने जाओगे तो आप लोगों को वहाँ पर ग्राफ्टेड प्लांट ही मिलेगा। ग्राफ्टेड प्लांट में आपको ध्यान ये रखना है कि जो उसका ग्राफ्टिंग वाला एरिया हो वो काफ़ी अच्छे तरीके से ग्राफ्ट करा हो और उसमें अगर फ्रूट्स या छोटे छोटे से फूल आ रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, आपको ऐसा प्लांट ही चूज़ करना है। ऐसा प्लांट चूज़ करने के बारे में मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उससे श्योरिटी होती है कि हम लोगों के पौधे के ऊपर बहुत जल्द उसमें फ्रूटिंग होने लगेगी। बहुत बार ऐसा होता है क्या कि प्लांट में फ्रूट्स वगैरह नहीं लगे होते हैं। नींबू के पौधे के साथ ज़्यादातर ऐसा होता है कि हम पौधा ले आते हैं लेकिन बाद में होता है कि उसमें फ्रूटिंग वगैरह अच्छी तरह से नहीं हो पा रही है। तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको जब भी प्लांट खरीदना है, आपको कोशिश ऐसे करना है कि जब भी आप फ्रूटिंग प्लांट खरीदे तो ऐसा प्लांट खरीदे कि उसमें कुछ छोटे छोटे से फ्रूट्स या फल उसमें लगे हों या फ्लावरिंग भी हो रही हो तो आपका वो काम हो जाएगा। आपको श्योरिटी मिल जाएगी कि आपका पौधा आगे जाके जब वो बड़ा होगा तो काफ़ी अच्छे तरीके से गमले में फ्रूटिंग करने लग जाएगा। दूसरी चीज़, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि उसका जो ग्राफ्टिंग वाला एरिया होता है, जैसे ये चीकू का मेरा पौधा जब मैं लाया तो उसको ये काफ़ी छोटा सा पौधा था, तो उसमें जो ग्राफ्टिंग वाला एरिया था वो काफ़ी ज़्यादा से मजबूत हो गया। यहाँ पर साइड में देखिए मैंने लगाया, अभी हम लोग का पौधा काफ़ी ज़्यादा मैच्योर हो गया, काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया, तो उसका ग्राफ्टिंग वाला पार्ट बिल्कुल हील हो गया है। लेकिन पहले जब मैं इसको लेके आया था तो आप लोगों को दो ब्रांच कुछ इस तरह से आपस में जुड़ी हुई समझ में आएगी, काफ़ी अच्छी तरीके से दिखाई देगी। तो आपको देखना है कि वो जो ब्रांच के जो इस तरीके से जोड़ा जाता है आपस में, वो काफ़ी अच्छी तरीके से जुड़ा होना चाहिए, तभी हम लोग का पौधा काफ़ी अच्छी तरह से ग्रो करता है।
तो फ्रेंड्स, ये तो रही बात कि हम लोगों को अपने चीकू के पौधे को किस तरीके से परचेज़ करना। इसके बाद हम लोगों को अपने पौधे को लगाना किस तरीके से। चीकू का पौधा होता है क्या है, इसको बहुत ही अच्छी वेल ड्रेन्ड मिट्टी पसंद आती है, तो उसको हम लोग को ऐसी मिट्टी में लगाना है कि जिसमें हम लोगों ने पानी डाला और पानी बहुत आसानी से नीचे से ड्रेन हो जाना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसमें पानी भरा रहे। उससे क्या होता है कि चीकू के पौधे में जब छोटे छोटे से फूल वगैरह आएंगे तो वो फूल गिरने लगते हैं। वेल ड्रेन मिट्टी होगी तो उसमें बहुत अच्छे तरीके से पानी नीचे से ड्रेन हो जाएगा। जैसे आप देख रहे हो मेरे प्लांट की जो मिट्टी है बिल्कुल भुरभुरी मिट्टी है, उसको आसानी से मैं खोद सकता हूँ, काफ़ी अच्छे तरीके से उसमें रूट्स वगैरह भी ग्रो करती हैं। ऐसी मिट्टी बनाने के लिए आप करा क्या करिए, फिफ्टी परसेंट आप गार्डन सॉइल ले लीजिए, ट्वेंटी परसेंट आप उसमें अपनी नॉर्मल जो सैंड होती है, वाइट सैंड होती है, घर बनाने में इस्तेमाल होती है, उसको मिक्स कर लीजिए। बाकी थर्टी परसेंट जो है वो आप कंपोस्ट इस्तेमाल करिए। मैं सजेस्ट करता हूँ कि वर्मी कंपोस्ट अगर आप इस्तेमाल करते हो तो आपके पौधे को काफ़ी अच्छी मात्रा में न्यूट्रिशन वगैरह मिलता रहता है, उसमें पौधे की ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी होती है। तो आप वर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल करेंगे तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी आप लोगों को मिलेगा। अब उसके बाद बात आती है कि चीकू के पौधे के लिए हम लोगों को पॉट साइज किस तरीके से चूज़ करना है। नर्सरी पे जब आप जाओगे तो आप लोगों को छोटे छोटे पॉट में भी चीकू का पौधा फ्लावरिंग करता हुआ, फ्रूटिंग करता हुआ मिल जाएगा। लेकिन जब आप उसको घर पे लगाओगे तो उसका जो फ्रूट का साइज़ होता है ना वो बड़ा नहीं हो पाएगा, क्योंकि छोटे पॉट में लगे होने की वजह से उसकी रूट्स वगैरह ग्रो नहीं कर पाते हैं, तो चीकू का पौधे की जो फ्रूटिंग हो रही होती है वो फ्रूटिंग बड़ी नहीं हो पाती है। तो आपको करना क्या है, उसको कम से कम आप लोग को अट्ठारह इंच के ग्रो बैग में लगाना ही पड़ेगा, तभी उसमें अच्छी तरीके से फ्रूटिंग हो पाएगी। मैंने काफ़ी बार ट्राई किया, मैंने छोटे पॉट में लगाया, फिर उसको मैंने चौदह इंच के सीमेंट के पॉट में भी शिफ्ट किया, फिर उसके बाद फाइनली मैंने इसको बड़े से साइज़ में ग्रो बैग में मैंने शिफ्ट कर दिया। काफ़ी बड़ा ये ग्रो बैग है, इसमें मैंने इसको लगा दिया। तो इसके बाद अब इसमें फ्रूटिंग भी साइज़ भी काफ़ी तेज़ी से बड़ा हो रहा है और बहुत अच्छी तरीके से इसमें चीकू भी बहुत सारे आ रहे हैं। तो आप लोगों को इस चीज़ का खासकर ध्यान रखना पड़ेगा कि चीकू के पौधे को लगाना है या किसी भी fruiting प्लांट को लगाना है तो आप लोगों को बड़े से बड़े गमले में लगाना पड़ेगा। लगभग चौदह से लेकर बीस इंच तक के गमले में आप लगाते हो तो आपको अच्छी खासी फ्रूटिंग उसमें देखने को मिल जाएगी। मेरा जो नींबू का पौधा लगा हुआ है वो हम लोगों का चौदह इंच का सीमेंट के पॉट में लगा हुआ है, उसमें बहुत सारी फ्रूटिंग आती है। वीडियोस आप लोगों ने पहले भी देखा है, उसमें काफ़ी सारी फ्रूटिंग आती है। बस हम लोग को ध्यान क्या रखना पड़ता है, रेगुलर उसकी रूट प्रूनिंग वगैरह करनी पड़ती है। साल में एक बार, जैसे अब बरसात आने वाली है, मौसम ठीक ठीक हो रहा है, तो अब मैं अपने नींबू के पौधे की एक बार रूट प्रूनिंग कर दूंगा, ताकि जब उसमें न्यू ग्रोथ हो तो उसमें काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग भी हो। ध्यान ये रखना है कि हम लोगों को जितनी भी फ्रूटिंग होती है वो हमेशा न्यू ग्रोथ में होती है, कभी भी पुरानी ब्रांच में फ्रूटिंग आप लोगों को देखने को नहीं मिली। तो आप लोगों को ये चीज़ का ध्यान रखना है कि हम लोगों को अपने चीकू के पौधे को, अगर आपका छोटा सा पौधा है तो आप उसको बड़ा करने के लिए दस इंच के पॉट में लगा लीजिए। जब वो ठीक ठाक बड़ा हो जाए, थोड़ा मैच्योर हो जाए, फिर उसके बाद आप उसको डायरेक्ट सोलह इंच के पॉट में शिफ्ट कर दीजिए। उससे आपका प्लांट भी काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ेगा और आपको फ्रूटिंग भी काफ़ी अच्छी मिलेगी।
दोस्तों जैसे कि अभी आप लोग देख रहे होगे टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है, तो मैं अपने पौधे में कोई ऐसा फर्टिलाइज़र इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ जिसमें कि बहुत ज़्यादा हीट होती हो, जो कि हमारे पौधे को नुकसान पहुँचा सकता है। बस मैं इसमें रेगुलर फर्टिलाइज़र इस्तेमाल कर रहा हूँ जो हम लोग का सीवीड एक्सट्रैक्ट होता है। जैसे कि आप देख रहे होगे ये हम लोगों का सीवीड एक्सट्रैक्ट है। ये एक लीटर पानी में पाँच एम एल मिला के अपने पौधे के ऊपर इस्तेमाल किया जाता है। इसका भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है हम लोग के पौधे को। ये पूरी तरीके से ऑर्गेनिक होता है, इसमें किसी भी तरह के केमिकल वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया। जो समुद्री शैवाल होती है उससे ये एक्सट्रैक्ट तैयार किया जाता है। इसमें बहुत सारे प्लांट ग्रोथ जो प्रमोटर होते हैं वो होते हैं और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जिससे कि हम लोग के प्लांट की फ्रूटिंग वगैरह को ग्रोथ होने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। तो ये लिक्विड फॉर्म वाला सीवीड एक्सट्रैक्ट है, मैं अपने पौधे के ऊपर इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये हम लोग को लोकल मार्केट में मिल जाता है, आप लोग पता करना, बहुत ईजिली लोकल मार्केट में मिलने लग गया है। नहीं तो लिंक्स मैं मेंशन कर दूँगा, अगर आप चाहो तो आप परचेज़ कर सकते हो। तो मैं अपने पौधे के ऊपर ये लिक्विड फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करूँगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरा ये छोटा सा वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो आप लोग वीडियो को लाइक करिए और फ्रेंड्स फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चैनल पे अगर आप मेरे पहली बार हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोस वगैरह आगे भी आपको देखने को मिलती रहे। इंस्टाग्राम पे मुझे अभी तक आप लोगों ने फॉलो नहीं किया, मुझे वहाँ ज्वाइन कर लीजिए, मैं रेगुलर अपडेट्स वगैरह वहाँ पर शेयर करता रहूँगा। फेसबुक पेज पे भी हम लोगों को आप लोग जरूर फॉलो करिए, वहाँ पर भी लेटेस्ट कंटेंट मैं अपलोड करता रहता हूँ। मैं आप लोगों को नेक्स्ट टाइम मिलता हूँ किसी अनदर इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Okay friends, bye, tata.